नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। जी हाँ दोस्तों, जीविका के द्वारा आज फिर एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है 15 दिसंबर 2019। आज का डेट है 15 दिसंबर 2019। देख सकते हैं ये तुरंत अभी अपडेट निकल के आ रहा है। 15 दिसंबर के दो अपडेट्स आए हैं। ये दोनों अपडेट्स क्या हैं, किसके बारे में है, एसी पोस्ट वाले, सीसी पोस्ट वाले और सारे पोस्ट वाले इस अपडेट के बारे में जान लें। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। अगर मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही आने वाली जीविका की नई नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर देखने को मिल जाए। ठीक है दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पे देखिए पहला दिया गया है cut off, cut off marks of CBT exam for various post of B R L P S and L S B A. ठीक है, कट ऑफ फिर से जारी किया गया है, देख सकते हैं। बहुत सारे पोस्ट का जो बाकी अभी रिजल्ट नहीं आया था, मेरिट लिस्ट आने वाला था, उसका कट ऑफ फिर से जारी हो चुका है। और एक दूसरा जो अपडेट निकल के आ रहा है ये मेरिट लिस्ट से रिलेटेड है। ठीक है, B R L P S and L S, B R L P S and L S B A, ठीक है, दोनों के लिए एल एस बी ए दोनों के लिए यहाँ पे कट ऑफ जारी कर दिया गया है और मेरिट लिस्ट भी। देखते हैं कितने पोस्ट का मेरिट लिस्ट आया है, लाइन पे बने रहे हमारे साथ। चलिए मैं पहला ओपन कर रहा हूँ लिंक और यहाँ पे देख सकते हैं 15 दिसंबर, 15 दिसंबर, 15 दिसंबर यहाँ भी लिखा हुआ है। यहाँ यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक देखिए इतने सारे अपडेट्स आज निकल के आ रहे हैं। मेरिट लिस्ट आ चुका है, जितनी भी पोस्ट बाकी थी मेरिट लिस्ट आने के लिए वो मेरिट लिस्ट आज जारी किया गया 15 दिसंबर को। ऑफिस असिस्टेंट इसमें है, ट्रेनिंग ऑफिसर है, ठीक है, प्रोजेक्ट ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर है, लिवलीहुड लिवलीहुड्स स्पेशलिस्ट है, accountant है। ठीक है, ये यानी कि तीन दो पाँच, पाँच पोस्ट के लिए अप, ये अपडेट आया हुआ है। ये मेरिट लिस्ट आ चुका है, डाउनलोड करके चेक कर लें अगर आपका ये पोस्ट है तो। चलिए मैं आपको लाइन पे बने रहे, यहाँ पे लिंक दिया गया है डाउनलोड करने के लिए, मैं ये लिंक आपको डाउनलोड करके चेक करके दिखा रहा हूँ। लाइन पे बने रहे, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जीविका के बारे में कोई भी अपडेट आपको समय पे सबसे पहले और आपको 100% सत्य जानकारी मिले। ठीक है, चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, लाइन पे बने रहे हमारे साथ। चलिए जो पहला मेरिट लिस्ट आया है ये है आपका ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट के लिए। ठीक है, मेरिट लिस्ट देख सकते हैं, स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा मेरिट लिस्ट ऑफिस असिस्टेंट। ये जो मेरिट लिस्ट आया है ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट के लिए आया है। ठीक है, देख लेते हैं इसमें इसमें कितने कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है जिनका इंटरव्यू होना है। ठीक है, देख लेते हैं, लाइन पे बने रहें। यहाँ पे आपका रोल नंबर दे दिया गया है और यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर दे दिया गया है। या तो आप रोल नंबर से चेक कर सकते हैं अपना रिजल्ट या फिर अपने एप्लीकेशन नंबर से चेक कर सकते हैं, मिला सकते हैं कि इस लिस्ट में आपका रोल नंबर है कि नहीं, आपका एप्लीकेशन नंबर है कि नहीं। चलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कितने पेज में ये लिस्ट जारी किया गया है। लाइन पे बने रहे हमारे साथ। ये देखिए, ये टोटल 44 पेज का लिस्ट है। ठीक है, ऑफिस असिस्टेंट में जो भर्ती आई है, आई थी उसमें ये 44 पेज का मेरिट लिस्ट जारी किया गया है। अब हम लोग बात करते हैं मेरिट लिस्ट जो आया है चौवालीस पेज का आया है। अब हम बात करते हैं सीसी पोस्ट और एसी पोस्ट वाले आपको क्या ध्यान देना है, इस लिस्ट से आपको क्या फ़ायदा और क्या जानकारी मिलती है। चलिए मैं आपको एक बात समझा रहा हूँ। जो ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसी निकली हुई थी उसमें देखिए कितने पोस्ट निकले थे और कितना गुना रिजल्ट दिया गया है। इससे आपको एक प्रूफ मिल जाएगा कि कितना गुना आपका सीसी का रिजल्ट आएगा, सीसी और एसी पोस्ट का कितना गुना रिजल्ट आपका आएगा, तीन गुना आएगा या छः गुना आएगा। चलिए इस पर हम बात करेंगे, तब तक अभी देख लेते हैं कि कितने कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इतने कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है मेरिट लिस्ट में। लगभग देखिए एक पेज में मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे एक पेज में कितने कैंडिडेट्स हैं हम लोग चेक कर लेना है, बाकी हम लोग मल्टीप्लाई करके निकाल लेंगे और निकाल सकते हैं कि कितने कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है। ऑफिस असिस्टेंट यहाँ पे हम बात करें तो इसको काउंटिंग कर लेते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे एक पेज जो है, वन पेज में लगभग 50 कैंडिडेट्स का रोल नंबर और एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे रखा गया है। ऐसे कितने पेज हैं टोटल 44 पेज हैं, तो 50 कैंडिडेट्स एक पेज में है तो 44 पेज में टोटल कितना हो जाएंगे आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करके रख सकते हैं। यहाँ पे देखिए लास्ट में जीरो आ जाएगा, पाँच चौका बीस, हाथ में दो, पाँच चौके बीस, दो बाईस। ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए बाईस सौ लगभग आपके लगभग 2000 से 2200 कैंडिडेट्स का रिजल्ट आया है। ऑफिस असिस्टेंट के जो मेरिट लिस्ट आया है इसमें 2000 से 2200 कैंडिडेट्स का मेरिट लिस्ट में एप्लीकेशन नंबर रोल और रजिस्ट्रेशन नंबर रोल नंबर है, यानी कि 2200 2000 से लेकर के 2200 रिजल्ट आया हुआ है। ठीक है, 2200 कैंडिडेट्स का रिजल्ट आया है मेरिट लिस्ट में। इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि सीसी पोस्ट और एसी पोस्ट का जो रिजल्ट आएगा, इनका पोस्ट पहले देख लेते हैं हम लोग, देख लेंगे कि एसी और ऑफिस असिस्टेंट में कितने पद पे बहाली हुई थी। ठीक है, कितने पोस्ट के लिए ऑफिस असिस्टेंट का वैकेंसी निकला हुआ था, उससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि एसी पोस्ट और सीसी पोस्ट में कितना गुना रिजल्ट आएगा और कितना गुना रिजल्ट अभी दिया गया है। चलिए मैं आपको इसके बारे में समझाऊंगा अच्छे से। अगला अपडेट देख लेते हैं कौन सा पोस्ट है। ठीक है, तो अगला पोस्ट यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेनिंग ऑफिसर का है। तो ट्रेनिंग ऑफिसर का आपको यहाँ पे लिंक दिया गया है, आप आसानी से यहाँ पे लिंक डाउनलोड कर सकते हैं और आप चेक कर सकते हैं। मैंने एक डाउनलोड करके दिखा दिया है ऑफिस ट्रेनिंग ऑफिसर का। और यहाँ पे block project manager, block project project manager BPM यहाँ पे यहाँ पे चेक करने के लिए दिया गया है। चेक पे क्लिक करेंगे तो आपको मेरिट लिस्ट डाउनलोड हो जाएगा। मेरे पास डाउनलोडेड है, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आपको जो जानकारी लेनी है वो असली जो जानकारी है मैं आपको दे रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे लिवलीहुड स्पेशलिस्ट मैं आपको डाउनलोड करके इसका दिखा दे रहा हूँ मेरिट लिस्ट। लाइन पे बने रहे हमारे साथ। ये रहा लिवलीहुड स्पेशलिस्ट। ठीक है, लिवलीहुड स्पेशलिस्ट में देखिए कितने पेज का रिजल्ट जारी किया गया है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। लाइन पे बने रहे हमारे साथ। ये टोटल 19 पेज का है। ठीक है, 19 पेज का पीडीएफ लिस्ट जारी किया गया है, जो मेरिट लिस्ट आया है लिवलीहुड स्पेशलिस्ट के लिए। तो एक पेज में लगभग देखिए 40 से 50 कैंडिडेट्स का रोल नंबर या एप्लीकेशन नंबर कहें तो रखा गया है। इसको आप काउंट कर लें, उसके अनुसार से आप लगभग निकाल लें, उन्नीस गुने उसको मल्टीप्लाई कर लें कितने कैंडिडेट्स हैं, मान लीजिए पच्चीस हैं या फिर तीस हैं या तो पैंतीस होंगे या तो चालीस या तो पैंतालीस, आप काउंटिंग कर लें और तो आपको अनुमाना अनुमान तो पता चल जाएगा कि कितने कैंडिडेट्स का रिजल्ट आया है लिवलीहुड्स स्पेशलिस्ट में। अब बात करते हैं कि कौन सा कट ऑफ आया है, तो देख लेते हैं और आगे क्या है। और आपका accountant ब्लॉक लेवल पे बहुत सारे कैंडिडेट्स का ये कमेंट आया था कि सर ब्लॉक लेवल पे जो accountant के लिए वैकेंसी निकली हुई थी उसका मेरिट लिस्ट कब आएगा। तो देखिए जारी हो चुका है, आप डाउनलोड करके चेक कर लें आपका रिजल्ट आया है कि नहीं। इसमें मेरिट लिस्ट में आपका नाम या रोल नंबर या एप्लीकेशन नंबर है कि नहीं आप चेक कर लें, ठीक है। या इतने कैंड ये इतने पोस्ट का मेरिट लिस्ट फिर से जारी कर दिया गया है, यहाँ पे इसका लिंक दे दिया गया है, आप डाउनलोड करके चेक कर लें, ठीक है। चलिए मैं इसका जो कट ऑफ आया है उस पर हम लोग देख लेते हैं, उससे आपको देखने से ये फ़ायदा होगा। सीसी और एसी पोस्ट वाले आप भी देख लें, आपको पता चल जाएगा क्या कट ऑफ जा रहा है, मार्क्स कितना एक आपका एग्जाम जो हुआ है सीबीटी का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कितना सही रहेगा तो आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा, मेरिट लिस्ट में आपका रोल नंबर आ सकता है। चलिए कट ऑफ देख लेते हैं जो आज जारी किया गया जीविका के द्वारा। चलिए लाइन पे बने रहे हैं, यहाँ पे कट ऑफ के लिए लिंक दे दिया गया है, click here to click to check, यहाँ पे cutoff marks, ठीक है। लाइन पे बने रहे, मैं आपको चेक करके दिखा रहा हूँ। चलिए दोस्तों, तो ये आ चुका है officially कट ऑफ, ठीक है, officially कट ऑफ आ चुका है। बहुत सारे कैंडिडेट्स का कमेंट्स आ रहा था सर officially कट ऑफ कब आएगा, और भी पोस्ट जो बाकी हैं जैसे accountant, livelihoods स्पेशलिस्ट देख लीजिए, project manager, block project manager, training officer, office assistant, ठीक है। तो पांच पदों के लिए फिर से कट ऑफ जारी हो चुका है, आप डाउनलोड करके चेक कर लें। और चलिए इससे हम लोग एनालिसिस करते हैं कि एसी और सीसी का क्या कट ऑफ जा सकता है। मेरे चैनल पर आपने वीडियो देखा होगा तो उसमें भी मैंने बताया कि क्या कट ऑफ जा सकता है। तो category wise cut off marks for five position of B R L P S, block level का है, लिवलीहुड स्पेशलिस्ट का है, ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर का यहाँ पे दिया जा रहा है। और आगे नीचे देखते हैं तो ट्रेनिंग ऑफिसर का है, ठीक है, और यहाँ पे ऑफिस असिस्टेंट, यानी कि पांच पोस्ट के लिए यहाँ पे कट ऑफ जारी किया गया है। चलिए एक एक कट ऑफ के बारे में हम लोग एनालिसिस कर लेते हैं और देख लेते हैं क्या कट ऑफ जा सकता है आपके एग्जाम का। चलिए तो देखते हैं, पहला आपका आता है accountant, यानी कि ब्लॉक लेवल का जो जॉब है accountant का बी आर एल पी एस में जो भर्ती निकला था उसका क्या कट ऑफ गया है। तो यहाँ पे कैटेगरी लिखा गया है, यहाँ पे cutoff marks दिया गया है। ध्यान से सुन लो, सीसी और एसी पोस्ट वाले आवेदक आप ध्यान से समझ लें इस बात को कि क्या कट ऑफ जा सकता है, आपका क्लियर हो जाएगा, कंफ्यूजन आपका दूर हो जाएगा। ये पोस्ट जितने भी पोस्ट के लिए कट ऑफ आया है इससे ज़्यादा आपका कट ऑफ नहीं जा सकता है, इसी के रेंज में रहेगा, ठीक है, लगभग इसी के आसपास में आपका कट ऑफ जाएगा सीसी पोस्ट और एसी पोस्ट के लिए। चलिए बात करते हैं यहाँ पे unreserved category. Unreserved category में जो मेल कैंडिडेट से उनका देखिए थर्टी मार्क्स गया है, फीमेल के लिए उन्नीस, मात्र उन्नीस नंबर का कट ऑफ गया है बिहार जीविका में off block accountant block level पे। और बात करते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फाइव गया है अनरिजर्व और, और पीएच कैंडिडेट के लिए, हैंडीकैप्ड के लिए यहाँ पे गया, फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए तेरह गया है। बीसी कैटेगरी की बात करें तो बीसी कैटेगरी में जो कट ऑफ है देखिए ट्वेंटी फोर, मात्र ट्वेंटी फोर गया है दोस्तों, पच्चीस यानी कि चौबीस नंबर, सॉरी चौबीस नंबर कट ऑफ गया है यहाँ बैकवर्ड कास्ट के लिए, बीसी कैटेगरी के लिए, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए तीस गया है और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए मात्र पंद्रह कट ऑफ गया है। ईबीसी की बात करें तो तेईस गया है और फीमेल के लिए पंद्रह गया है। एससी कैटेगरी की बात करें तो बारह गया है और एसटी की बात करें तो अठारह और फीमेल के लिए बारह। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो सोलह और E W F, E W S F female के लिए सोलह गया है। अब बात करते हैं लिवलीहुड्स स्पेशलिस्ट के लिए, जो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए कट ऑफ गया है तीस नंबर गया है, ठीक है। बीसी कैटेगरी के लिए तेईस नंबर, फीमेल के लिए पंद्रह और ईबीसी के लिए पंद्रह, एससी के लिए बारह, एसटी के लिए अठारह नंबर। देख सकते हैं इतना कम कट ऑफ जा रहा है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि सीसी पोस्ट कम्युनिटी ठीक है दोस्तों, तो आप देख सकते हैं एसी पोस्ट और सीसी पोस्ट के लिए क्या आपका कट ऑफ हो सकता है, ये आप अनुमान लगा सकते हैं कि सभी पोस्ट पोस्ट जो भी अभी तक निकले हैं, अभी तक जो मेरिट लिस्ट आया है, जो कट ऑफ जारी किया गया है, सब में आपका जो कट ऑफ का रेशियो है ट्वेंटी से लेके थर्टी फाइव के बीच में ही है, ठीक है। अनरिजर्व और बीसी कैटेगरी के लिए लगभग यही मार्क्स है। और फीमेल की बात करें तो बारह नंबर से लेकर के आपका उन्नीस नंबर के ही अंदर में सबका कट ऑफ है और मैक्सिमम आपका ट्वेंटी फाइव तक गया है फीमेल कैंडिडेट के लिए। फीमेल कैंडिडेट के लिए जो कट ऑफ है आपका उन्नीस नंबर से लेके पच्चीस नंबर के अंदर में ही रहने वाला है किसी भी पोस्ट के लिए। अगर आपने फॉर्म भरा है तो आपने देखा भी सभी का कट ऑफ। तो ये उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरी वीडियो समझ में आ गई होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अगर मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसे ही जीविका की कोई भी नई नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले और अच्छी जानकारी मेरे चैनल पर मिलती रहे। बिहार में जो भी जुड़ी सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन आती है, परमानेंट हो या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस हो, सबको सब जो भी नई नोटिफिकेशन आती है मेरे चैनल पर देखने को आपको मिल जाएगा। चलिए धन्यवाद। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। सीसी पोस्ट और एसी पोस्ट वाले आप निश्चिंत रहें, आपका भी सिलेक्शन हो जाएगा। अगर आपका मार्क्स 25 से ऊपर है या 20 से ऊपर है तो आपका भी सिलेक्शन होने का चांस बनता है। चलिए धन्यवाद।